हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम building construction के सातवें चैप्टर के बारे में डिस्कस करेंगे, जो काफ़ी इम्पोर्टेंट चैप्टर है, डाटे तथा lintel, arch and the lintel. इन दोनों के बारे में डिस्कस करेंगे। डाट क्या होती है, लिंटन क्या होता है, ठीक है। सबसे पहले देख लेते हैं बेसिक जर्नल। दीवारों में रखे गए रिक्त स्थानों, प्रवेशों, प्रवेश यानी दरवाजों तथा अन्य संरचनाओं, रचनाओं के पाटों को पाटने के लिए इनके ऊपर जो विशेष व्यवस्था की जाती है उसे डाट या लिंटन के नाम से जाना जाता है। दरवाजों, खिड़कियों, रोशनदानों, बरामदों के प्रवेशों के ऊपर चिनाई उठाने के लिए इनको पाटना जरूरी है। डाटे सामान्यतः वक्राकार आकृति की होती हैं, जबकि लिंटन चपटी शकल के होते हैं। देख लीजिए, बहुत बड़ा अंतर बता दिया गया कि डाटे हमेशा वक्राकार होती हैं और लिंटन हमेशा चपटी शकल के होते हैं। दोनों में यही अंतर है डाट और लिंटन में। डाटों का निर्माण प्राचीन काल से मनुष्य करता आ रहा है, परंतु अब लिंटन अधिक सुविधाजनक सिद्ध हुए हैं। डाटों का प्रयोग अब वास्तुकला की दृष्टि से ही किया जाता है। तो सबसे पहले डाट, डाट को मेहराब भी कहते हैं, अंग्रेजी में इसे आर्च भी कहते हैं। तो सबसे पहले जानते हैं डाट क्या होता है। जैसा कि आपको आगे ही बता दिया गया है, डाट क्या है, वर्गा वक्राकार आकृति होती है जो दरवाजों के ऊपर बनाई जाती है। भवन में दरवाजे, खिड़कियों के प्रवेश को पाटने तथा दीवार को ऊपर उठाने के लिए चिनाई में जो विशेष वक्राकार निर्माण किया जाता है उसे डाट लगाना कहते हैं। देख लीजिए, विशेष वक्राकार जो निर्माण किया जाता है उसे क्या कहते हैं, डाट कहते हैं। पुल पुलियों के ऊपर भी डाटें लगाई जाती हैं, ठीक है। अब डाट के बारे में आगे नीचे बताया गया है, इसको आप अच्छे से रीड कर लीजिए, ठीक है। अब डाट तथा लिंटन में सैद्धांतिक अंतर क्या है इसके बारे में बताया गया है। वीडियो रोक करके आप इसको अच्छे से पढ़ लीजिए। देखिए दोनों चित्र दिखाए गए हैं। ये आपका क्या है, ये आपका डाट है जिसे मेहराब भी कहते हैं, जिसे आर्च भी कहते हैं। ये वक्राकार है देखिए, और ये लिंटन है, ये चपटा आकार का है, ठीक है। ये देखिए लिंटन लिखा है, ये देखिए ये आर्च लिखा है, आर्च मेहराब भी कहते हैं, डाट भी कहते हैं इसको, ठीक है। ये है आपकी। अब बोल रहा है कि डाट और लिंटन में तुलना कीजिए, तो अब देख लीजिए डाट की आकृति वक्राकार होती है, इसकी लिंटन त्रिज्मा शक्ल के होते हैं, ठीक है, प्रिज्माकार शक्ल के ये होते हैं। और बहुत सारे अंतर दिए गए हैं, आप इनको देखकर अच्छे से स्टडी कर लीजिए। ये क्वेश्चन आपके बीटीयूपी एग्जाम में पक्का आएगा, इस बार 2022-23 में ये क्वेश्चन आएगा, इसको अच्छे से आप रीड कर लीजिए, ठीक है। हंड्रेड परसेंट आएगा, इसको कोई नहीं रोक सकता। डाट और लिंटन में तुलना कीजिए, ठीक। डाट संबंधी शब्दावली, ठीक।
अब इसमें बताया गया है कि डाट में कौन कौन से शब्द यूज किए जाते हैं, डाट का उठान क्या होता है। वीडियो चित्र के माध्यम से आप देख के इसमें जान जाइएगा कि डाट का उठान क्या होता है, डाट खंडक या वासायर क्या होता है, चाबी पत्थर या कुंजी खंडक क्या होता है, चित्र को देख के जानिएगा, ठीक है। अधस्तर क्या होता है, बाह्यस्तर क्या होता है, शिखर क्या होता है, उठान पत्थर क्या होता है डाट में, डाट का उठान तल क्या होता है, त्रिकोणीय त्रिकोणिका क्या होता है, तिर्यक पीठ क्या होती है, स्कंद क्या होता है, अंत्याधार क्या होता है। वीडियो रोक करके और ऊपर के इस, इस चित्र को देख करके आप उसमें सभी शब्दावली जान जाइए। ओके, ये कितनी शब्दावली दी गई, टोटल अट्ठारह शब्दावली दी, दी गई है, इसको अच्छे से समझ लीजिए, ठीक। डाटों का वर्गीकरण आकृति के अनुसार, निर्माण पदार्थ के अनुसार, निर्माण विधि के अनुसार, विशेष प्रकार के अनुसार डाट चार प्रकार से वर्गीकृत किए गए हैं। तो सबसे पहला है आकृति के अनुसार डाटों का वर्गीकरण कितना किया गया है। तो आकृति के अनुसार ये आपके क्वेश्चन में पक्का आएगा, कंफर्म आएगा, बीटीयूपी एग्जाम में ये पूछा जाएगा, building construction के एग्जाम में, ठीक है, 2022-23 में, कि आकृति के अनुसार डाटों का वर्गीकरण कीजिए। तो आकृति के अनुसार पहला क्या है, पहला है गोलाकार, अर्ध गोलाकार या अर्ध वृत्ताकार डाट, उसके बाद वृत्तखंड या कमानी दार डाट, समबाहु डाट, दीर्घ वृत्ताकार डाट, परवलयिक डाट, चपटी डाट, नालनुमा डाट, त्रिकेंद्री डाट, चतुष्केंद्री डाट, ठीक है। ये नौ, नौ डाट इधर हो गए। उसके बाद दसवां है न्यून कोण या लैंसेट डाट, वैनिसी नोकदार डाट, न्यून बाहु डाट, ओजी डाट, ठीक है। ये सारे डाट दिए गए हैं, इनके बारे में थ्योरेटिकल आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है। सबका एक एक करके चित्र सहित वर्णन किया गया है, सबको एक एक करके चित्र सहित आप अच्छे से समझ लीजिए, ये आपके एग्जाम पर्पज से इम्पोर्टेंट है, ठीक है। ये आपके डाट हैं, ठीक है, ये सारे डाट आपके मेंशन किए गए हैं, कौन कौन से डाट हैं, ठीक है। ये देख लीजिए अच्छे से, इसको रीड कर लीजिए वीडियो रोक करके, ठीक। अब दूसरा आ जाइए निर्माण पदार्थों के अनुसार डाटों का वर्गीकरण। निर्माण पदार्थ के अनुसार पत्थर की डाटें होती हैं, ईंट की डाटें होती हैं, कंक्रीट की डाटें होती हैं, ठीक है। तो पत्थर की डाटें कौन सी होती हैं, कैसे बनाई जाती हैं, उसके बारे में बताया गया है। इसमें से कोई एक डाट आपके एग्जाम में पूछा जाएगा जो है निर्माण पदार्थ के अनुसार, ठीक है। इसको आप अच्छे से रीड कर लीजिए। पत्थर की डाटों में एक अनगढ़ रबल चिनाई की डाट होती है, एक सगीन या असलर चिनाई की डाट होती है। केवल थ्योरेटिकल चीज़ें हैं, आप रीड कर लीजिए। चित्र सहित सारी डाटें दिखाई गई हैं, ईंट की डाटें, ठीक है। आप इसको अच्छे से रीड कर लीजिए, ठीक।
कंक्रीट की डाटें भी दिखाई गई हैं, ठीक है। आप इसको अच्छे से रीड कर लीजिए, ठीक है। थ्योरेटिकल चीज़ें, कुछ समझाने वाली चीज़ इसमें नहीं है, ठीक। विशेष प्रकार के अनुसार डाटे, उसके बाद आ गया निवारक डाट, ये विशेष डाट है, निवारक डाट, जैक डाट, उल्टी डाट, पहिया डाट, ये चार डाटे जो है विशेष डाट है, ठीक है। इनका एक एक करके विधिवत वर्णन इसमें दिया गया है, आप वीडियो रोक करके अगर पढ़ना चाहें तो उसे पढ़ लीजिए, वैसे बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है। डाटों का निर्माण, ठीक है, डाट के लिए ढूला बनाना, पढ़ लीजिए अच्छे से वीडियो रोक करके, ठीक है। ये सारे वीडियो रोक करके आप अच्छे से इसको रीड कर लीजिए। डाट रिंग का निर्माण कैसे किया जाता है, यहाँ पर हमारा डाट खत्म हो जाता है, अब हमारा लिंटन या पाट या कड़ी आ जाता है, ठीक है। लिंटन को आप पाट कड़ी भी बोलते हैं। अब ये लिंटन शुरू हो जाता है, डाट खत्म हो गया। अब लिंटन के बारे में समझ लेते हैं। दरवाजे, खिड़कियों, अलमारियों, बरामदों के प्रवेश के को ऊपर से पाटने के लिए जो क्षैतिज धरन या सरदल डाला जाता है उसे लिंटन कहते हैं। जैसा कि आप चित्र में देख पा रहे होंगे, इसे लिंटन कहते हैं। ये ये क्या है? क्षैतिज, क्षैतिज क्या है? सरदल है, धरन है, इसको ही लिंटन कहते हैं। बाकी थ्योरेटिकल चीज़ें आप अच्छे से वीडियो रोक करके रीड कर लीजिए। अब लिंटन के प्रकार, लकड़ी का लिंटन होता है, पत्थर पटिए का लिंटन होता है, ईंट का लिंटन होता है, इस्पात का लिंटन होता है, प्रबलित सीमेंट कंक्रीट का लिंटन होता है, प्रबलित ईंटों का लिंटन होता है। तमाम प्रकार के छह लिंटन आपके सामने दिखाए गए हैं, ठीक है। अब एक एक करके वर्णन किया गया है, इस, इसको आप पढ़ लीजिए, ठीक है। ईंटों का लिंटन क्या होता है इसके बारे में बताया गया है, अच्छे से आप इसको रीड कर लीजिए। इस्पात का लिंटन क्या होता है इसके बारे में बताया गया है, ठीक है। प्रबलित सीमेंट कंक्रीट का लिंटन क्या होता है इसके बारे में बताया गया है, चित्र भी दिखाए गए हैं सब, ठीक है। ये प्रबलन इस्पात की कितनी मात्रा होती है, ठीक है। कंक्रीट कैसे डालना होता है, लिंटन का निर्माण कैसे किया जाता है। इस प्रकार से आपका ये लिंटन और डाट का चैप्टर यहीं पर एंड हो जाता है। एक बचता है प्रबलित ईंटों का लिंटन। ये प्रबलित यानी रेनफोर्समेंट और ईंट दोनों मिलाकर जो लिंटन बनाया जाता है उसे प्रबलित ईंटों का लिंटन कहते हैं। और यहाँ पर आपका जो है सतवां चैप्टर एंड हो जाता है, ठीक है। आने वाले नेक्स्ट लेक्चर में हम आठवें चैप्टर के बारे में डिस्कस करेंगे, जो हमारा दरवाजे, खिड़कियाँ तथा रोशनदान। दरवाजे, खिड़की और रोशनदान आठवां चैप्टर है हमारा। ये हमारी जो बुक है ये एशियन पब्लिकेशन की बुक है, इसी के बारे में हम डिस्कस करेंगे आने वाले नेक्स्ट लेक्चर में, आठवें लेक्चर में। तब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए। जय हिंद, जय भारत।